Hello everyone, welcome to YourPedia Education. I am Jitendra Tyagi and मेरे साथ हैं कैलाश सर और मुकेश सर। जो आपका कल एग्जाम हुआ है डिस्क्रिप्टिव पेपर और मेंस का, उसके बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीडियो में, और आगे की क्या आपकी स्ट्रेटजी रहेगी इंटरव्यू के लिए, उसके रिगार्डिंग ये हमने वीडियो बना रहे हैं, राइट। सो जो मेंस का पेपर हुआ है आपका, ठीक है, उसमें जो बच्चों ने फीडबैक दिया, अलग अलग ब्रांच के स्टूडेंट्स से हमने बात की, सो काफ़ी अच्छा पेपर था, मतलब टफ किसी ने नहीं बोला, इजी लेवल और मीडियम लेवल बोल सकते हैं, राइट। और थोड़ा सा डिफरेंट क्या हुआ वहाँ पे कि जैसे रीजनिंग उन्होंने सिलेबस में स्पेशली मेंशन नहीं किया था, कि जनरल एप्टीट्यूड उन्होंने लिखा हुआ था, तो बट रीजनिंग के भी उसमें कुछ क्वेश्चंस थे, ठीक है, लेकिन डिफिकल्टी लेवल नॉर्मल था। जो prelims में पेपर हुआ था उसके कंपैरिजन में भी बच्चे बोल रहे हैं कि it was easy, ठीक है। तो और मेजोरिटी ऑफ the student जो हमारे रहे हैं उन सबने मतलब अच्छा बताया है पेपर को कि वो उससे सेटिस्फाइड थे और काफ़ी। उसके बाद जो डिस्क्रिप्टिव पेपर है, अलग अलग ब्रांच के स्टूडेंट्स की फीडबैक हमने जो ली है, डिस्क्रिप्टिव पेपर, ठीक है, उसमें जो पैटर्न था जो रिसेंटली उन्होंने डिसाइड किया था कि भाई ये पैटर्न बहुत कम टाइम आपको दिया, पैटर्न किस तरीके का रहेगा बताने में, पहले कुछ और पैटर्न था, ठीक है, तो उसके हिसाब से कुछ क्लियरिटी नहीं थी स्टूडेंट्स को, बट जो बताया बच्चों ने 25 क्वेश्चंस उसमें थे जो 4 मार्क्स वाले थे, उसमें कई क्वेश्चंस ऐसे थे जिसमें फुल फॉर्म ही पूछा है कई, ठीक है, 2-3 क्वेश्चन जिसमें किसी वर्ड का, इंपॉर्टेंट वर्ड का फुल फॉर्म पूछा है, राइट, और कुछ fill in the blanks type, मतलब ट्रू फॉल्स टाइप क्वेश्चन, और छोटे छोटे आंसर्स आपको लिखने थे उनके, और कंसेप्चुअल क्वेश्चन थे, न्यूमेरिकल का नंबर जो था वो कम था थोड़ा सा, और थ्योरेटिकल सेक्शंस में जैसे बहुत सारी ब्रांचेज ऐसी हैं जिनमें बच्चों ने बताया कि जो क्वेश्चंस YourPedia ने प्रोवाइड किए थे, ठीक है, 100 क्वेश्चन में तो मैं बहुत सारे क्वेश्चन तो उसी से मैच कर रहे थे, लाइक बायोकेमिस्ट्री तो मैक्सिमम क्वेश्चंस उसी तरीके के थे जो आपको स्टूडेंट्स को प्रोवाइड किए गए थे। इसी तरीके से बायोटेक हुआ या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक्स हुआ, सभी ब्रांचेज में थोड़ा सा पैटर्न उन्होंने मतलब कुछ जगह पे डेप्थ में चले गए, ठीक है, कुछ जगह पे थोड़ा सा डेविएट हुए, लेकिन जनरल जिस बच्चे ने प्रिपरेशन किया है अच्छे तरीके से तो उसको कंफर्टेबल पेपर लगा। किसी बच्चे का ऐसा नहीं है कि मतलब कुछ अलग से पेपर है, ठीक है। लेंथी क्वेश्चन उसमें थे जो बड़े क्वेश्चन थे, ठीक है, 8 क्वेश्चन, वहां पे थोड़ा सा कुछ जगह पे लेंथी था, but overall it was easy, ठीक है। तो अभी मैं कैलाश सर से थोड़ा बात करना चाहूंगा इसके रिगार्डिंग। कैलाश सर, आप बताइए आपका क्या एनालिसिस है इस पेपर के बारे में?
राइट सर, सबसे पहले तो देखिए कि पेपर का स्ट्रक्चर टोटली चेंज हो चुका था। आपके 25 क्वेश्चन आपके you know 4 marks के थे और आपके पास 8 क्वेश्चन 25 मार्क्स के थे।
तो जो 8 क्वेश्चन थे वो कहीं ना कहीं उन्होंने बहुत ही ज़्यादा एक एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन बना दिए थे। लाइक बच्चों का रिव्यूज़ है कि क्वेश्चन बहुत सारे ऐसे थे जो किसी एक सब्जेक्ट को नहीं टच कर रहे थे। लाइक कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे जो कंट्रोल सिस्टम के क्वेश्चंस थे, आपको उसमें इंस्ट्रूमेंटेशन के भी कुछ कंसेप्ट डाल दिए गए थे, डिज़ाइन बेस्ड क्वेश्चन थे। अब देखिए यहाँ पे रिटर्न की जर्नी तो ख़त्म होती है। मैं थोड़ा सा पीछे जाता हूँ, जब इन लोगों ने अपना prelims का रिजल्ट आउट करा था तो वहाँ पे भी बहुत सारी एम्बिग्यूटी थी कि हमें you know mains के लिए प्रिपरेशन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और बहुत सारे बच्चों को उन्होंने कॉल किया है, राइट, और बहुत सारे बच्चों ने मेंस एग्जाम लिखा भी है। अब यार देखो, ये जर्नी स्टार्ट हुई थी लास्ट ईयर और अभी तक 6-7 मंथ तकरीबन हो चुके हैं कि पूरे प्रोसेस को फॉलो करते हैं, और आपने बहुत अच्छा टाइम अपना इसमें दिया है। तो ऐसे ही अब पॉइंट आ रहा है कि हमने ठीक है रिटर्न कर तो दिया अटेम्प्ट, अब उसमें कुछ डाउट्स बच्चों को आ रहे हैं कि सर स्टेप मार्किंग होगी कि नहीं होगी। देखो अगर हम स्ट्रक्चर को समझें, पहले 25 क्वेश्चन आपके पास 4-4 मार्क्स के थे, जिसमें कि सिंपल मैच पूछा गया, मैच the table पूछा गया है, फुल फॉर्म पूछी गई है, तो यार वहां पे क्या स्टेप मार्किंग होगी, वो तो बिल्कुल करेक्ट मार्किंग होगी ना। हाँ, जहां पे उन्होंने कुछ डिजाइन बेस्ड क्वेश्चन पूछे हैं, जहां पे उन्होंने कुछ डेरिवेशंस पूछी है, डेफिनेटली वहां पे you may expect कि वो स्टेप मार्किंग करें। और अभी क्या कट ऑफ होगा फाइनल, आप लोग अपने अकॉर्डिंग ग्रुप्स हमने देखे हैं, बहुत सारे हमारे स्टूडेंट है अपना एक एनालिसिस कर रहे हैं कि सर सब बच्चों का पेपर ऐसा कि हमने भी बात करी है उसके अकॉर्डिंग कट ऑफ बता रहे हैं, बट जब तक ये क्लैरिटी नहीं होगी कि वो स्टेप मार्किंग कितने क्वेश्चन में करते हैं, एक्चुअली तभी हमें क्लियर आइडिया मिलेगा कट ऑफ क्या जाएगा। बट मैं यहाँ पे बोलूंगा कि जिस भी बच्चे का 150 प्लस बन रहा है, I guess 130 plus बन रहा है टेक्निकल में 300 में से, तो उसको तो मेरे अकॉर्डिंग इंटरव्यू की तैयारी करनी स्टार्ट करनी चाहिए। और I will say even 100 plus वाले को भी तैयारी स्टार्ट करनी चाहिए। मैं सिर्फ टेक्निकल की बात कर रहा हूँ, ऑब्वियसली कट ऑफ में जो 100 मार्क्स का दूसरा तो वो भी चीजें इंक्लूड होंगी यहाँ पे। तो ये ना हो कि जैसा आपके साथ prelims के टाइम मेंस में हो वैसा आपके पास इंटरव्यू में हो जाए, और सडनली हो सकता है कि ऑलरेडी ये एग्जाम बहुत ज्यादा टाइम ले चुका है और जब इंटरव्यू के लिए अपनी अनाउंसमेंट भी करें हो सकता है आपको बहुत कम टाइम दें, शायद अभी जनवरी एंड होने वाला है तो फरवरी के मिड में कहीं रिजल्ट निकालें, हो सकता है 15-20 के अंदर आपके इंटरव्यू शेड्यूल करवा दें। और जैसे कि इसमें नॉन टेक्निकल का भी इंटरव्यू में बहुत ज्यादा वेटेज होने वाला है टेक्निकल के साथ साथ, because आप एक पेटेंट एंड डिजाइन काम ऑफिसर काम करोगे तो उसके लिए आपको नॉन टेक्निकल चीजों को भी थोड़ा सा इंटरव्यू में देखना पड़ेगा, इंटरव्यू में आपको इंटरेक्शन करनी पड़ेगी, बातचीत करनी पड़ेगी, आपको रिफ्लेक्ट करवाना पड़ेगा बातचीत में कि आपको उन चीजों के बारे में अवेयरनेस है, नॉलेज है। तो मैं सभी से बात करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा जिन भी बच्चों का डिसेंट परफॉर्मेंस हुआ है मेंस एग्जाम में, प्लीज वो अपना इंटरव्यू का तैयारी कंटिन्यू करें। मेंस एग्जाम में अगर आप 100 प्लस एक्सपेक्ट कर रहे हैं, मैं टेक्निकल की बात कर रहा हूँ सिर्फ, नॉन टेक के बारे में त्यागी सर आपको बताएंगे जो एक पेपर और था, तो आप अपना इंटरव्यू का तैयारी करना स्टार्ट कर दें, right, don't delay it please.
Ji Mukesh sir, आप बताइए कंप्यूटर साइंस के बारे में कुछ।
तो अगर हम कंप्यूटर साइंस की बात करें तो एक्सपेक्टेड थे, जो भी सब्जेक्ट था उनके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे सिर्फ वहीं से ही क्वेश्चन पूछे गए हैं। डिजिटल की बात करें, के मैप एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वहां से क्वेश्चन था। अगर हम एल्गोरिथम या डेटा स्ट्रक्चर की बात करें, लिंक लिस्ट था, एल्गोरिथम में क्विक सॉर्ट था, ये वो टॉपिक्स हैं और वो कोर टॉपिक्स हैं जहां से क्वेश्चन हर बार पूछा जा रहा है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें डिस्क्रिप्टिव पेपर की तो मैं इजी बोलूंगा, इसमें बहुत ज़्यादा टफ कोई टेक्निकलिटी या बहुत ज़्यादा इनडेप्थ भी नहीं था, नॉर्मल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन थे सर।
तो अगेन सीएससी स्टूडेंट्स के लिए मेरी सिंपल सजेशन यही है कि अगर आप टेक्निकल आउट ऑफ 300, 100, 120, 130 को कर रहे हैं टच, तो आपको ये अपना इंटरव्यू की प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए। और एक ध्यान देने वाली बात है कि देख क्वेश्चंस की अगर हम देखें कि क्वेश्चंस का पैटर्न क्या था, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो भी कोर टॉपिक्स हैं उनको यहाँ पे कवर किया गया है। तो my dear students, important ये भी होने वाला है इंटरव्यू में कि आपका इन डेप्थ नॉलेज भी वो चेक जरूर करेंगे। तो यहीं पे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है कि आपको बहुत ही इनिशियल लेवल पे अभी से ही अपनी इंटरव्यू की प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए। नो डाउट सर, क्योंकि ऑलरेडी कैलाश सर ने बताया कि ऑलरेडी ये पेपर बहुत टाइम ले चुका है, और जब आपकी इंटरव्यू की डेट अनाउंस हो तो ये ना हो कि आपके पास 7 या 10 दिन हो, क्योंकि विद इन 7 और 10 डेज एक इंटरव्यू की प्रिपरेशन करना समवट टफ रहेगा, क्योंकि एक सेंटर गजेटेड ऑफिसर की वैकेंसीज है।
बिल्कुल।
तो सर इसमें आपकी पर्सनैलिटी, आपके एटीट्यूड, आपका कॉन्फिडेंस, बहुत सारी चीजें मैटर करने वाली है और वो प्रैक्टिस से ही एनहेंस होगी सभी चीजें। तो simple suggestion, start your preparation. अगर आपको लगता है कि टेक्निकल में आपके 100, 130, 120, 130 से अबव स्कोर कर पा रहे हैं तो आप प्रिपरेशन स्टार्ट करें। Talking about the first paper sir, उसमें जो 24, 25 क्वेश्चंस थे, बहुत ही सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन थे। होपफुली सभी स्टूडेंट्स के वो मैक्सिमम क्वेश्चंस राइट होंगे।
बिल्कुल।
अ, सर यहाँ पे मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा, जैसे काफ़ी सारे बच्चे हम देख रहे हैं, हमारे साथ बहुत सारे बच्चे you know thousand plus student है जो YourPedia पे तैयारी कर रहा है, तो वो कहीं ना कहीं ना ऐसे ये जो टाइम स्पेन इस एग्जाम का बहुत ज़्यादा खिंच चुका है, राइट। तो मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे फ्रस्ट्रेशन में आ चुके हैं कि इतना तैयारी करने के बाद भी पेपर हमारा अच्छा नहीं हुआ है। देखो अभी कोई ऑफिशियली रिजल्ट अनाउंस नहीं हुआ है, अभी अपने आप को आप रेस से बाहर मत मानिए, राइट। क्योंकि सिंपल सा लॉजिक होने वाला है कि आप जब तैयारी करते हो ना यार, स्टूडेंट टाइम में या स्टूडेंट एज में तैयारी की गई वो कभी वेस्ट नहीं जाती, कहीं ना कहीं आपके और भी काम आएगी, आप और भी पेपर लिख रहे होंगे। तो अपना कोई कंक्लूजन मत बनाओ कि हाँ मेरे इतने कम मार्क्स बन रहे हैं, मेरे को इंटरव्यू कॉल नहीं आएगा। लास्ट में कहीं आपको इंटरव्यू कॉल आ गया और आपने you know अपने आप को इतना डिमोटिवेट कर दिया, और देखो वो मोमेंटम बनाने में ही टाइम लग जाता है। आप डिमोटिवेट हो चुके हैं, रिजल्ट सडनली आ गया और आप आगे स्टेज में चले गए, तो मोटिवेट रहो अपने आप को, रखो अपने आप को, ठीक है ना। जितना भी टाइम है उसको प्रॉपरली यूटिलाइज करो और इंटरव्यू की तैयारी के लिए लग जाओ इसमें। और इंटरव्यू में यहाँ पे दोनों आपको technical, non technical, non technical भी आपको काफी वास्ट में प्रिपेयर करना है, जिसके बारे में डॉक्टर विजेंद्र आपको प्रॉपर बताएंगे, because यहाँ पे नॉन टेक्निकल का भी बहुत ज्यादा वेटेज होने वाला है टेक्निकल के साथ में। So I believe and I request all of you don't get frustrated. Already time ले चुका है, अब आप बिल्कुल फाइनल स्टेप पे खड़े हो और मुझे लगता है कि एक डेढ़ महीने में ये पूरा जो फाइनल सिलेक्शन है इसके वाइंड अप हो जाएगा, जिस तरीके से उन्होंने ओरिजिनल अपने टाइम लाइन दिया था, तो उसी को फॉलो करते हो I guess.
बिल्कुल। तो इंटरव्यू अब काफ़ी सीरियसली आपको लेना है।
और इंटरव्यू का जो मतलब पैटर्न रहने वाला है, देखो उसमें आप टेक्निकल भी आपका रहेगा, बड़ा पैनल बनेगा वहाँ पे, ठीक है।
Right.
तो टेक्निकल क्वेश्चन डेफिनेटली पूछे जाएँगे, तो अपने सब्जेक्ट का रिवीजन करते रहो, ठीक है। जैसे आपने यहाँ पे आपको आइडिया तो लग ही गया होगा कि वो कहाँ तक जा रहे हैं, ठीक है। उसी तरीके से जो करंट अफेयर्स है, इंटरव्यू के अंदर इस तरीके के इंटरव्यूज में करंट अफेयर्स का भी इंपॉर्टेंस होता है। करंट जो भी इशूज चल रहे हैं कंट्री के अंदर, उनसे रेलिवेंट क्वेश्चन भी वहाँ पे बन सकते हैं, ठीक है। और जो डिपार्टमेंट की वेबसाइट है, ये जो पूरा इनका डिपार्टमेंट है, मंत्रालय है जिसमें आता है, उस वेबसाइट को रेगुलर विजिट करके वहाँ से भी यूजफुल इंफॉर्मेशन लो, क्या क्या एक्टिविटीज चल रही हैं। और आईपीआर जो आपका मेन सब्जेक्ट था, आईपीआर से इंटरव्यू में क्वेश्चन बन सकते हैं आपसे कुछ ना कुछ, ठीक है, तो उसको भी वापस रिवीजन करके रखना है, ठीक है। जैसे क्या हुआ, जो भी मेंस का पेपर पहले हुआ जिसके 68 मार्क्स थे मान ले किसी बच्चे के, उसने प्रिपरेशन बंद कर दी कि भाई 68 marks है मेरे तो, ठीक है ना, मेरा तो होगा नहीं।
Right. Right sir, right sir,
और बाद में पता चला कि क्वालिफाई हो गया। जब qualify हुआ तो प्रिपरेशन के लिए टाइम नहीं था, फिर वो बच्चा परेशान हुआ कि यार, फिर वो बाद में पछता रहा है, रिग्रेट कर रहा है कि यार मैंने पहले से क्यों नहीं तैयारी की।
right sir, right sir, right,
तो ऐसी गलती फिर नहीं करनी किसी को। यहाँ पे हो सकता है कि कम मार्क्स पे भी आपको इंटरव्यू की कॉल आ जाए, ठीक है ना।
right, right.
आप ऐसा नहीं मान सकते कि टोटल 400 है तो 300 लाना है आपको तभी आपकी कॉल आएगी, नहीं, ठीक है ना। कम नंबर पे भी आपको कॉल आ सकती है अलग अलग ब्रांच में। तो आप इंटरव्यू की तैयारी सारे बच्चे मैक्सिमम जो है, जो आपने बताया है मिनिमम थ्रेशोल्ड कि उसके ऊपर के तो सीरियसली करें, ठीक है,
तो वैसे भी सर आपने देखा होगा अगर हम ईएससी की बात करें तो वहाँ पे भी मेंस में कट ऑफ 50% के आसपास ही जाता है, जो हम you know final exam की बात करें, जो रिटन की बात करें। और दूसरा चीज़ ये है कि हम इंटरव्यू की बात कर रहे हैं, जितने भी स्टूडेंट मोस्टली हमारे पास इसमें थे, सिंस एज लिमिट 35 ईयर I guess general category के लिए, तो I am assuming कि बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो ऑलरेडी 8-9 सालों से किसी एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होंगे और हो सकता है कि बहुत सारी प्रेस्टिजियस साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन में भी काम कर रहे होंगे।
बिल्कुल।
तो आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होने वाला है कि आप कैसे जस्टिफाई करोगे कि आप इतनी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के वापस इस ऑर्गेनाइजेशन में अपने करियर के इस स्टेज पे आ रहे हो। और ये क्वेश्चन सोचो वन रेशियो फाइव में 5 लोगों से पूछा जाएगा और 5 लोगों में से जो कोई एक जस्टिफाइबल आंसर देगा। देखो इंटरव्यू का मतलब क्या होता है, क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको आंसर नहीं देना है। जो पैनल बैठा होता है वो बहुत एक्सपीरियंस पैनल होता है, वो आपके आंसर को बिल्कुल एकदम से ब्रेक डाउन कर देंगे कि ये आंसर आप मैनिपुलेटिव वे में दे रहे हो या आपकी पर्सनैलिटी को सिंक्रोनाइज करता है, आपकी फ्यूचर एस्पिरेशन, आपकी जो फ्यूचर की जरूरतें हैं, फैमिली प्लानिंग, जो भी आपका लाइफ का प्लानिंग है उसके साथ सिंक्रोनाइज कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो उस तरीके से आपको अपने आप को इंटरव्यू प्रिपरेशन करना होगा। That's why I told in the beginning कि टेक्निकल एक अलग एस्पेक्ट है, वो आपने बहुत पढ़ा भी है मेंस के लिए, ठीक है, बट उसको भी कमांड करने के साथ साथ नॉन टेक्निकल बहुत सारी चीजें जैसे आईपीआर की बात की, वो एक बहुत बड़ा वेटेज रहेगा क्योंकि आप लोग डाइवर्स बैकग्राउंड से आ रहे हैं, कोई बायोकेमिस्ट्री से आ रहा है, कोई बायोटेक से आ रहा है, कोई बायोमेडिकल से आ रहा है, कोई मेटलर्जी से आ रहा है, कोई पॉलीमर से आ रहा है, कोई इलेक्ट्रॉनिक्स से, कोई इंजीनियरिंग से आ रहा है। तो इसके इन सब ब्रांचेस से आने के बावजूद जो भी आपका एक कोर डोमेन ऑफ वर्किंग अभी तक रहा है उसको छोड़ के आप इस डिपार्टमेंट में CGPDTM में अपने आप को कैसे जस्टिफाई करते हो और वो जो वहाँ का नॉलेज है उसको आप यहाँ पे कैसे यूज करोगे ताकि वो एसेट बने इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो सारी चीजें आपको इंटरव्यू में प्रिपरेशन करनी है। और आपने देखा है कि YourPedia Education प्लेटफॉर्म पे इस तरह की सर्विसेज मेंटरिंग आपको बिल्कुल टॉप नॉच मिलती है और आपको वन टू वन इंटरेक्शन मिलता है, तो डिले मत करो, अपना तैयारी स्टार्ट कर लीजिएगा। That's what I believe.
बिल्कुल। तो इंटरव्यू के लिए मतलब डेडिकेटेड मॉड्यूल्स भी YourPedia पे अवेलेबल हैं, ठीक है, उसके बारे में भी डिटेल आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो जो स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक, अ, डिस्क्रिप्टिव के लिए या prelims के लिए YourPedia की हेल्प नहीं ली है, ठीक है, और आगे वो इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ओपन है, ठीक है। अलग से अब ये फैसिलिटी प्रोवाइड तो कर रहे हैं ना हम लोग कि अगर जो मतलब मीन्स हमारे साथ यहाँ पे नहीं जुड़ा हुआ था बच्चा, ठीक है ना, तो अगर किसी को रिसेंटली पता चला है और उसका पेपर ठीक ठाक गया है तो इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर सकता है।
Right, right sir, बिल्कुल बिल्कुल। दूसरा बात सर, यहाँ पे पॉइंट ये रहेगा ना कि जो भी स्टूडेंट इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहा होगा उसका प्रोफाइल बहुत अच्छा होगा, उसके पास बहुत डाइवर्स एरिया होंगे जहाँ से क्वेश्चन बनेंगे उसके पास। दैट इज वाई वो एक सबसे मेन रीजन है कि आपका इंटरव्यू प्रिपरेशन क्यों इंपॉर्टेंट है। इंटरव्यू प्रिपरेशन का मतलब ये नहीं कि सिर्फ आपको पढ़ने से इंटरव्यू क्रैक होगा। आई एम श्योर अगर कोई बच्चा इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट हुआ है तो सभी बच्चे वहां पे नॉलेजेबल होते हैं। वहां पे जो अपने आप को पैनल के सामने जस्टिफाई कर पाया अपनी चीजों को, तो वही आगे जाएगा। इसमें कोई हार्श कॉल नहीं है कि एक को आगे जाना पांच में से। तो प्रिपरेशन आप सारे करिए, सबकी प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए, राइट। इसीलिए इंटरव्यू प्रिपरेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है, खासकर जब आप इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हो और units gazetted officer profile, तो अलग-अलग पैरामीटर पॉइंट ऑफ व्यू से आपको चेक करेंगे। लास्ट पॉइंट में यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा कट ऑफ के बारे में। देखो मैं एक एग्जांपल देता हूँ, लेट अस सपोज हम तीन स्टूडेंट का सैंपल साइज लेते हैं। वो कहते हैं कि यार हमने 180, 180, 180 का अटेम्प्ट करा है। आपको पता है यहाँ पे आपको कन्वेंशनल राइटिंग करनी थी, राइट। कन्वेंशनल राइटिंग में क्या होता है, आप किस तरीके से हैंड राइटिंग लिख रहे हो, क्या आपने जो चीजें लिखी है वो विजिबल है जो भी आपका एग्जामिनर है। हो सकता है कि शायद तीन बच्चों ने 180, 180 का अटेम्प्ट करा है, बट उस अटेम्प्टेशन में भी बहुत सारे ऐसे फैक्टर है कि तीनों को बराबर मार्क्स मिलने के चांसेस नहीं है। किसी ने बहुत क्लियरली नीट एंड क्लीन लिखा होगा, किसी ने बहुत अच्छे तरीके से लिखा होगा, तो वो सारे फैक्टर कवर कर रहा है और अच्छे मार्क्स लेके जाएगा। कोई बच्चा हो सकता है उसने सही आंसर निकाला है बट प्रॉपर स्टेप नहीं लिखे हैं, नीट एंड क्लीन नहीं है, एग्जामिनर उसको किस तरीके से देखता है, वहां पे उसके मार्क्स कट करने के चांसेस है। तो बहुत सारे फैक्टर कट ऑफ में आते हैं। बट अभी हम देख रहे हैं जितना भी मेंस का जो कट ऑफ यूजुअली जाता है, क्योंकि हम ईएससी से भी रेफरेंस ले लें और जिस तरीके से बच्चों का रहा है, मुझे लगता है इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल में मैं 300 आउट ऑफ 300 से बात कर रहा हूँ, 120, 100, 100, 120, 130 के आसपास बच्चे को तैयारी करना स्टार्ट कर देना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। और सा-, बाकी ब्रांच के अंदर भी तैयारी कभी वेस्ट नहीं जाती ना, वैसे भी अभी है, मतलब रिस्क क्यों लेना है, अपना जो टाइम है आपके पास उसको यूटिलाइज करो और प्रिपरेशन करते रहो। ओके, सो वी होप कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी, ठीक है। Thank you very much.